हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल फार्मा मोटिफ आज हम जानेंगे मून सिफ ओफिप्टी सिरफ के बारे में जो की एक एंटिबायोटिक है जिसको अरिष्टो कंपनी के द्वारा बनाई गई है जिसमें सिफोडाक्सीम कंपोजिशन का इस्तमाल किया गया है वीडियो को सुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही वेल आइकन को प्रेस कर लें इस सिरफ को यूज करने के लिए इसमें एक वाटर आता है जो की प्यूरिफाइड वाटर होता है इसको यहां तक यहां तक ही इसमें वाटर को डाल लें और उ Second, बच्चों को तेज बुखार में इसको दिया जाता है Third, सरीर में फोड़े फूंसी हो, सरीर में जख्म छोट लगने पर छिल जाने पर दिया जाता है Five, खासी की समस्या होने पर भी इस एंटिवाटिक का उप्योग किया जाता है 6. गले की समस्या में भी इसका अप्योग किया जाता है 7. निमोनिया हो जाने पर भी इसका अप्योग किया जाता है बात करें साथी में इसके डोज के बारे में तो डोज वजन के हिसाब से दिया जाता है तीन महीने से बड़े बच्चे और दस साल तक की बच्चों को इसे दे सकते हैं चलिए बात करते हैं इसके प्रिकॉसन के बारे में तो बच्चों को कोर्स भर डोज देनी चाहिए अगर समान लच्छड दिखे तो रैसेस इचिंग जैसी तो डक्टर से सला लेकर ही दवा का प्योग करें सीरप को धक्कन खोलने के साथ दिन तक ही यूज करें क्योंकि उसके बाद दवा का खराब हो जाता है फोर्थ नमबर बात करें इसकी साइड इफेक्ट की तो बोमेटिंग, स्टमक पेन, रैसिस हो सकती है अगर कोई भी इससे दिक्कत हो तो बंद करके सीरफ को डॉक्टर से कंसल्ट करकर ही दवा लें सो फ्रेंड्स हमारे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करें थैंक यू सूमाच जैहिन जैवारत